I tried कि मैं नंबर वन नंबर टू जो एंट्रेंस अनाउंस होने वाली है और नंबर थर्टी जो अनाउंस होने वाली है उससे दूर रहूं, बट नहीं रह पाया। कहीं ना कहीं से पता चल ही गई, क्योंकि नंबर वन और नंबर टू ऐसे थे कि कहीं ना कहीं से कमेंट मेरे को आ ही जाने थे। तो yes so much champions of the world, मैं हूं 3dxchetan and yes prediction video आ चुकी है। भाई साहब क्या ही स्मैकडाउन का टाइमिंग कर दिया है कि प्रिडिक्शन के लिए सिर्फ एक ही दिन मिलता है। You only got one shot and one opportunity, और अगर इसमें भी मिस कर दी तो गई प्रिडिक्शन अपनी। बट एनीवेज कार्ड देख के बड़ी संतुष्टि सी हो रही है और अभी मेरे को रियलाइज हुआ कि अबे यार सोनी लिव का सब्सक्रिप्शन भी लेना पड़ेगा, because last time तो जो डब्ल्यू डब्ल्यू नेटवर्क दे रखा था मेरे दोस्त ने उस पर तो देख लिया, एंड सोनी लिव का तो कोई कैसे ही दे सकता है क्योंकि इसमें एक ही बंदा एक ही टाइम पर देख सकता है। सो ना चाहते हुए भी मुझे लेना पड़ेगा। तीन सौ रुपये एक साल का, चलो ठीक है कोई बात नहीं। बट हाँ कार्ड जो इतना छोटा सा है ना, अच्छा लगा देखकर। साशा बैंक्स वर्सेस कार्मेला का singles match for the women's championship, जरूरत नहीं थी बट ठीक है। मेरे हिसाब से ये वुमेन्स चैंपियनशिप रेजिनाल्ड के साथ होना चाहिए था, ना कि कार्मेला के साथ, because Sasha banks की उनसे ज़्यादा दुश्मनी लग रही है ना कि कार्मेला से। बट क्या मेरे को लगता है कि कार्मेला चैंपियनशिप जीत पाएंगी? I don't think so. मेरे प्रेडिक्शन यहाँ पर ऑब्वियसली साशा बैंक्स ही रहने वाली है। वहीं टैग टीम मैच भी है। मैं I was shock to see कि यार women's tag team championship match भी होगा। आस्का एंड शार्लेट फ्लेयर अपने टाइटल्स डिफेंड करेंगे against former champions Nia Jackson, Shayna Baszler. देखो मैं चाहता हूँ कि आस्का जो है अपना जो सिंगल्स टाइटल रन कर रही है उसे ही करती रहे और शार्लेट फ्लेयर जो भी करती है वो करती रहे। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि टैग टीम चैंपियनशिप हारे और नाया जैक्सन बैसलर के पास आए, because they were a better tag team. उनका जो आपस में कोऑर्डिनेशन था वो ज़्यादा अच्छा था आस्का एंड शार्लेट फ्लेयर से। ग्रांटेड कि वो कितना ही दिखाएंगे कि ओहो भाई हम तो दोस्त हैं, हम तो पुराने बिछड़े बाप के बेटे, नहीं, you were competitors. WrestleMania 34 को याद करो, तुम में सिंगल्स कंपेटिटर दिखता है, you are not made for tag team. And who knows कि आस्का पे अलेक्सा ब्लिस का कोई जादू छा जाए और आस्का ही अपनी टीम को हरवा दे, कुछ भी हो सकता है। सो I just want कि नाया जैक्सन बैसलर के पास चैंपियनशिप आए ताकि उनके अंदर royal rumble जीतने की इच्छा थोड़ी कम हो। मैं नाया जैक्स की बात कर रहा हूँ, not Shayna Baszler, because अगर गोल्डबर्ग के अलावा कोई और इंटरनेट को हिला सकता है that is Nia Jax winning the Royal Rumble match. And speaking of Goldberg, WWE championship match होगा ड्रू मैकिंटायर वर्सेस गोल्डबर्ग के बीच। Two behemoths will collide at the Rumble pay per view and we know the history कि गोल्डबर्ग रेसलमेनिया से पहले किस तरह से चैंपियनशिप खींच लेते हैं मासूम बच्चों से, फिर चाहे the fiend हो, फिर चाहे केविन ओवेंस हो। एंड इस बार क्या ड्रू मैकिंटायर वो बंदे होंगे? पर्सनली I am hoping कि ड्रू मैकिंटायर जीते। मैंने ट्वीट भी डाल दिया था कि भैया Drew McIntyre is going to win and defeat Goldberg, and it is not a prediction, it is a spoiler. अब इतने कॉन्फिडेंस के साथ कहा है तो भाई मेरे को टिकना पड़ेगा। I am with definitely Drew McIntyre, but क्या मैं चाहता हूं कि इंटरनेट को आक्रोश में देखूं? ऑफ कोर्स। तो गोल्डबर्ग भी अगर जीतेंगे तो मेरे को ऐसा उतनी कोई दिक्कत है नहीं, because I don't think so कि गोल्डबर्ग ही वो बंदे होने वाले जो ड्रू मैकिंटायर का पुश तोड़ेंगे। ना, he can not. Roman Reigns versus Kevin Owens के बीच लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच होगा यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। अच्छा लगा देखकर कि एक स्टिपुलेशन भी है। और देखा जाए तो रोमन रेंस ने लास्ट ईयर भी स्टिपुलेशन मैच किया था ना अगेंस्ट किंग कॉर्बिन, हाँ वही फॉल्स काउंट एनीवेयर वाला। और इस बार भी कुछ ऐसी स्टिपुलेशन देखने को मिलेगी। तो रोमन रेंस की तो बल्ले बल्ले है, कहते हैं भाई पहले इतना लड़वा देते हैं और फिर rumble में भेज देते हैं। इस बार हालांकि ऐसा नहीं होगा, इस बार वो rumble 30 मैन में नहीं आएंगे because he is the champion. But क्या वो उस मैच के बाद चैंपियन रह पाएंगे? बिकॉज मेरी प्रिडिक्शन तो केविन ओवेंस के लिए है। जब ये राइवलरी शुरू हुई थी, royal rumble के लिए मैच अनाउंस हुआ था, मेरी प्रिडिक्शन रोमन रेंस थी, बट जैसे जैसे राइवलरी कंटिन्यू हुई मेरे को केविन ओवेंस के लिए अलग सा ही सपोर्ट आ रहा है। एंड I want कि केविन ओवेंस एक दिन के लिए, 5 मिनट के लिए जीते, बट जीते यहाँ पर चैंपियनशिप रोमन रेंस है। उसके बाद भले एडम पियर्स आके अपना मन बदल दे और कह दे कि नहीं भैया नहीं, मेरा मन बदल गया, रोमन रेंस को टाइटल दोबारा से दो, कोई बात नहीं, but Kevin Owens should win that match. और अगर यहाँ पर केविन ओवेंस हार गए then I am definitely not sure कि केविन ओवेंस अगला क्या कदम उठाने वाला है, बिकॉज अब तो बहुत हाई टाइम हो चुका है। एंड अब बात करते हैं वुमेन्स royal rumble मैच के बारे में। 30 वुमेन royal rumble मैच देखने को मिलेगा, जो भी जीतेगा ऑफ कोर्स रेसलमेनिया में जाएगा वो। और यहाँ पर जो मेरी प्रिडिक्शन है वो ऑफ कोर्स रोंडा राउजी है। Why I am saying Randy Rousey, it has to be Ronda Rousey. अभी के लिए तो 13 सुपरस्टार्स अनाउंस हुए और सबसे ज्यादा मेरे को बढ़िया बात लगी कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई बैक स्टेज में इन्होंने टमीना और नटालिया का मैच करवाया था कि जो भी जीतेगा वो थर्टीएथ नंबर पर आएगा। Are you serious? Natalia और टमीना के बीच मैच कि कौन आएगा? तुम्हें पता भी है कि हमें किसी को फर्क नहीं पड़ता नटालिया और टमीना से, और 30 नंबर तुम उन पे वेस्ट कर रहे हो। ठीक है यार, 30 नंबर की अब कोई इज्जत ही नहीं रही है तो क्या ही करें। नटालिया आएंगे नंबर 30 पर। मुझे लगा नटालिया पहले ही आके बोर कर देती तो वो ज्यादा अच्छा, लेकिन वो बाद में आके बोर करेंगी, तो यस तैयार रहना पड़ेगा। एंड मेरे प्रेडिक्शन ऑफकोर्स यहाँ पर रोंडा राउजी रहने वाली है। ऑफकोर्स वो अनाउंस्ड भी नहीं है, पता भी नहीं है कि वो आने भी वाली है नहीं, लेकिन फिर भी मैं गैम्बल कर रहा हूँ, क्यों ना करूँ भाई। लोग ब्रॉक लेसनर पे गैम्बल कर रहे हैं कि ब्रॉक लेसनर जीतने वाले, तो मैं रोंडा राउजी पे नहीं कर सकता क्या? हालांकि अलेक्सा ब्लिस भी काफी अच्छी चॉइस हो सकती है, बिकॉज, बिकॉज उनके पास एक चीज है जो कि और किसी के पास नहीं है, वो है, वो है तीन तीन एंट्रेंस। यस, अलेक्सा ब्लिस अपने तीनों कैरेक्टर के साथ एंट्री ले सकती है, यानी कि उनके जीतने के परसेंटेज बाकी सबसे, सबसे ज्यादा होने वाली है। बट मैं फिर भी रोंडा राउजी को ही चूज करने वाला हूँ। एंड अब बात करते हैं main event, possibly I think main event ही होना चाहिए, जो कि होगा 30 मेंस royal rumble मैच, जिसके लिए ऑलरेडी 21 एंट्रेंस अनाउंस्ड हो चुके हैं। मेरे को काफी दुखी होती है ये बोलने हुए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि royal rumble में मेरे को एक भी बंदा पता चले कौन होने वाला है। It has to be surprise, but again surprise 2-3 भी अगर हो तगड़े वाले तो वो भी चलता है। 21 यानी कि 9 अभी भी अनाउंस नहीं है, जिसमें से मान के चलो 3 या 2 तो एनएक्सटी के होने वाले और 4 मेरे हिसाब से कोई टैग टीम ले जाएगी wwe के मेन रोस्टर की, जो अभी तक अनाउंस नहीं हुई है royal rumble के लिए, और 1-2 लेजेंड। बट ठीक है, मैंने क्या बोला था, रिमेंबर एनीवन, जब किसी ने पूछा था कि नंबर 1 एंड नंबर 2 पर किसको आना चाहिए, मैंने बोला था it has to be Edge and Randy Orton and why not. और गेस व्हाट, इन्होंने एज और रैंडी ऑर्टन को ही चूज कर लिया।
भाई अगर तुम WWE वाले मेरा चैनल देखते हो तो तो मैं ये नहीं कह रहा कि पब्लिकली अनाउंस करो, बट मैं ये चाहता हूँ कि अगर आप अभी भी सुन रहे हो तो प्लीज रिएक्शन वाली वीडियो को ब्लॉक मत करना, जो कि कल ही आएगी। और अगर एज थर्टीएथ नंबर तक टिक गए तो भाई बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि हमें बहुत बड़े बड़े क्लैशेस देखने को मिल सकते हैं। और एज के लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि उनको लंबे मैचेस की जो कि प्रैक्टिस उनकी छूट चुकी है, वो यहाँ पूरा एक साल का कोटा पूरा हो जाएगा जो उन्होंने अभी मिस किया था। बट अगेन मैं तो यही कहूंगा कि भैया जिस जिसने भी ब्रॉन स्ट्रोमन और Otis को पिक किया एज their winners, भाई साहब तुम लोगों को दया नहीं आती ना किसी पे। इतने अच्छे अच्छे सुपरस्टार्स है, Daniel Bryan, AJ Styles, Randy Orton, Jeff Hardy, Nakamura, Sheamus, Edge, लेकिन नहीं, हम तो स्ट्रोमन और Otis को ही जितवाएंगे। सही है भाई। अच्छा मेरी प्रेडिक्शन की बात करूं, as much as I want Roman versus Edge, spear versus spear, I think Edge का जीतना बहुत मुश्किल होगा नंबर टू से। मेरी कहीं ना कहीं मेरे को प्रिडिक्शन देने का मन कर रहा है एज के लिए, बट मैं नहीं चाहता कि गलत हूँ, मतलब गलत होने में कोई डर तो लगता नहीं है। आफ्टर ऑल मैंने वुमेन्स के लिए रोंडा राउजी को पिक किया है, तो क्योंकि रैंडी ओटन ने भी दो royal rumble जीत रखी है तो मेरे को लगता है कि एज के भी चांस बन सकते हैं, क्यों नहीं। बट वो जो नंबर टू स्पॉट है ना, बस वही दिक्कत दे रहा है, नंबर टू से थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसीलिए मैं एज को पिक कर रहा हूँ एज बैकअप। लेकिन जो मेन विनर को मैं पिक कर रहा हूँ it is Sheamus. Yes I said it. दोनों ऐसे विनर पिक किए हैं कि दोनों में से कोई भी जीतेगा वो उनका दूसरा royal rumble विक्ट्री होगा, जो कि काफी रेयर होते हैं। बट ये आपकी क्या प्रेडिक्शन है thirty men's and women's royal rumble की, कमेंट्स में लिखकर बताओ। I want to know कि कितने लोग ब्रॉन स्ट्रोमन और Otis पिक करेंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
दूर से ही दिख गई मुझे मेरी मंजिल, टायर हुआ पंचर तो तेज मारे पैंडल, अंधेरा था जिंदगी में जला डाली कैंडल, इतनी करी भाग दौड़ के फाड़ डाले सैंडल, उड़ने वाले पंछी ये पिंजरों में बंद थे, जब खोले ये ताले तो जल जल के काले हो गए वो बंदे जिनको लगते गंदे हम। अभी तो मैंने शुरू भी ना करा और लोगों को लगा जैसे मेरा किस्सा खत्म।